हलो दोश्टों कैसे हैं आप सब एक बार फिर से स्वागत करता हूं अपने यूटू चैनल MS Vlogger में आज हम महाराश्ट के नासिक सहर में भोड़े नाज का सबसे लोकपड़ी मंदिर यानी तंबकेशर चोती लिंक की बात करने जा रहे हैं अगर आप तंबकेशर चोती लिंक के दर्सन करने की यूजरा बना रहे हैं तो ये वीडियो आप सम लोगों के लिए साफी यूजफूल रहेगा क्योंकि आज की वीडियो में मैं आप लोगों को पताऊंगा कि आप तंबकेशर कैसे पहुँचें तंबकेशर जोती लिंक जा नाशिक से तमकेशर की कितनी दूरी परिस्थित है कौन सा माध्या तमकेशर पहुझने का साजन होगा और खाने पिरने की क्या बश्ता होगी अंत में मैं आपको यह भी बताऊंगा कि नाशिक से तमकेशर जोती लिंक की यात्रा करने के लिए एक बच का कुल खर्चा कितना लग जाएगा तो दोस्तों बने रही है मेरे वीडियो में मैं आपको एक एक कर सारी बातों को विश्तार पूर्वाग बताऊंगा जिससे आपको तमकेशर जोती लिंक यात्रा करने में कोई कर्टनाई नहीं हो और आपका खर्चा भी कमाए तो दोस्तों बिनार बिलम किये मैं वीडियो को प्रारम करता हूँ सतने पहले बात करता हूँ कि तमकेशर जोती लिंक कैसे पहुंचे दोस्तों यहाँ पर आपको आपके पास 3 तीन है दोस्तो अगर आपका बाई ट्रेन माध्यम है तो आप नासिक रोड उतर सकते हैं आपको देश से प्रमुक सहरो से आपको नासिक रोड के लिए ट्रेने मिल जाएंगे तो आप नासिक रोड पहुँचिए वहाँ से 30 से 32 किलोमेटर के जो दूरी आपकी बाई रोड है वह आप टैक कर सकते हैं दोस्तो ये दूरी मैं आपको बताओंगा कैसे टैक कर सकते हैं सबसे पहला आप्शन है वह आपके पास है बाई बस दोस्तो रेलवेश स्टेशन के बाहर से आपको सीटी बस देखने को मिल जाएंगी साथ ही साथ आपको वहाँ आटो भी मिल जाएंगे आटो वाले से कहना कि हमें बस श्टैंट छोड़ दे इसको मेला बस श्टैंट भी बोला जाता है तो आप वहाँ से साथ किलोमिटर की दूरी परिष्थित है आपका मेला बस श्टैंट वहाँ आप आज आ सकते हैं मेला बस स्टैंड से आपको डारेक्ट बसे मिल जाएंगी वो आपको तमकेशर छोड़ देगी 30 किलोगटर की दूरी ये मान के चलिए कि एक घंटा का समय लगेगा वही बात करूँ बस की टिकट का तो आपको दोस्तो 20-25 रुपए एक बस का टिकट लग जाएगा वो आपको तमकेशर बस स्टैंड पर छोड़ देगा ये था दोस्तो अगर आप सिटी बस सरकारी बस से आना चाहते हैं अगर आप खुद की गाली या बुक करा कर जाना चाहते हैं तो वहां से आपको कैप टैक्सी बुक करा कर जा सकते हैं टैक्सी वाला आप से 800 रुपए से 900 रुपए लेगा और आपको अराम से तमकेशर छोड़ देगा कि वो आप से 40-45 मिलट लेगा तो दोस्तो ये था आपका बाई ट्रेन से आ सकते हैं अब मैं दुसरा अप्शन की बात करूँ तो वो है आपका बाई फ्लाइट अगर आप बाई फ्लाइट आना चाहते हैं तो आपको क्या माध्यम होगा तो दोस्तो आपको नाशिक एरपोर्ट आना पड़ेगा वहां से टैक्सी बस जो भी आप चाहें वहां से तमकेशर मंदिर पहुं सकते हैं दोस्तो तीसरा अप्शन है वो आपका बाई रोट तो दोस्तो महाराष्ट में इस्टेट ट्रांस्पोर्ट की बसे की सर्विशेश हैं जो वहां काभी ही जड़ा अच्छी मानी आती हैं अगर महाराष्ट से हैं आप बाई रोट असानी से यहां आ सकते हैं चलिए दोस्तो तमकेशर हम पहुंच चुके हैं अब हम बात करते हैं कि हम तमकेशर में कहां रुके हैं आपका होटल भी अच्छा हो और कम कीमत भी हो सबसे पहले आप्शन की बात करूँ तो वो है आपका गजरन स्वामी ट्रस्ट का रूम ट्रस्ट की तरफ से आपको रूम वा खाने के सर्विश उपलत करा जाती है तो आप गजरन स्वामी के ट्रस्ट में आप रुक सकते हैं रूम देख सकते हैं अगर मैं नाने इसी रूम की बात करूँ तो आपको 400 से रुपाय से 5 से रुपाय तक आपको किराय देना होगा अगर वहाँ अब रुख सकते हैं यहीं मैं इशी रूम की बात करूँ तो आपको 900 रुपाय से 1000 रुपाय तक आपको देना पड़ेगा इशी के साथ खाने पीने की बात करूँ तो आपको गजनस्वामी सहस्थान का ट्रस्ट है वही पर आपका प्रसादाल यानि भोजनाल है तो आप वहाँ टोकेन पचास रुपय का कटा कर भरपेट भोजन कर सकते हैं दूशरा आप्चन है वो तमकेशर मंदिर है उसके सहस्थान की तरफ से वहाँ स्वीपर साथ की तरफ से गेस्थाओस है तो वहाँ आपना इस्टिबराय सकते हैं ये गेश्ठावश्वी पर साथ तमकेशर मंदिर के पास ही बना हुआ है यहाँ पर किराया के बात करूँ तो आपको 300 रुपाय से 400 रुपाय तक पर जाएगा अगर आपको दोनों आप्शन में से आपको रूम नहीं मिलते हैं तो आप वहाँ बहुत सारे आपको प्राइवे तमकेशर जोती लिंग 12 जोती लिंगों में से एक जोती लिंग है तो तमकेशर जोती लिंग के दर्शन से पहले आपको कुशा वर्ता कुंड है यहाँ पर आपको अशनान करना है यानि यहाँ पर गोदा विरिक पानी का अकत्र होता है इसी कुशा वर्ता तीर्थ में यहा होता है वो इसी स्थान पर कुम लगता है वो नाशिक के तमकैशक में गोधा विरिंग के टट sug पर कुषा वर्ता तीर्थ में महाकूम लगता है यह वही कुंड है तो आप अश्रांग करिए अश्रांग करने के बाद आपको तमक्षर जोती लिंक के दर्शन करने हैं दर्शन में लगने से पहले आपको कुछ बातों के ध्यान रखना है आपके पास मुवाइल कैमरा सलफी इस्टिक नहों अगर आपको पास यह सारी ची करने के लिए लाइन में लगना है महादयो का नाम लेते रहिए लाइन में लगिए और कुछी देर में आपको महादयो के दर्शन मिल जाएंगे अब बात का लेते हैं कि तुम्जशर जोती लिंग के दर्सन करने के लिए किस समय यूजना बनानी चीए जिससे जल्दी से जल्दी आसानी से दर्सन हो सके और भीड का सामना भी न करना पड़े दोस्तों सबसे ज़्यदा यहाँ पर भीड होती है वो सावन के महने में होती ही मासुरात्री के दिनों में होती है या प्रिशेक्षता के सुंबार में होती ही अगर सुंबार के दिनों में आएंगे तो आपको चार से पास घंटे दर्सन लाइन में लग जाएंगे यदि आप समान दिनों में आएंगे तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा एक डिर घंटे में आपको महा देव को दर्शन मिल जाएंगे तो आपको भीड़ भी का सामना कम करना पड़ेगा चले दोस्तों अब हम गर्व ग्रहम के अंदर पहुंच चुके हैं महादुव को नाम लेते हुए सामने आपको महादुव के दर्शन करिए अपनी मनों को आमना मांगिए सर जुकाईए और मंदिर के प्रांगल के बाहर आप आ जाएए मैं एक बात और आप लोगों बता देता हूँ अगर आप इश्पश करके जोती लिंग के दर्शन करने हैं तो तुवे 6 बजे से 7 बजे तक गर्व ग्रह में प्रवेश करके दर्शन करने दिया जाता है लेकिन सिर्फ परशों को महलाओं को नहीं अगर फूजा याचना करना चाहते हैं तो आप 6 बजे से 7 बजे के बीच में जाकर जोती लिंग को छोकर दर्शन कर सकते हैं साथ बजे बाद गर्व ग्रह को बंद कर दिया जाता है फिर आपको दूर से ही आपको दर्शन करने दिये जाते हैं तो दोस्तो मंदिर परसर के बाहर दर्संग करके आप आ जाईए चलिए दोस्तों आप बात करते हैं कि आपको तंक्योषर में और कौन कौन से दर्संग के दर्संग करने है सबसे पहले बात मैं करता हूँ ब्रह्मगरी परवत के दोस्तों ब्रह्मगरी परवत अठारा सो फीट पर बना हुआ है ये ब्रह्मगिरी परवत जाने के लिए मान के चलिए कि आपको पंदास सी सीड़ी चलका जाना पड़ेगा ब्रह्मकिरी में गोदाविरी का उद्रवम होता है तो आप यहां दर्संग करिए जैसे ही आधे दूरी में पहुचेंगे तो आपको जटा श्यू का मंदर मिलेगा जहांपर संगर जी ने अपने जटा को पतका था यहां भी दर्संग करिए आगे चलकर आपको राम कुंड लच्मन कुंड मिलेगा तो आप इस कुंड में जाकर जल ग्रान करिए और इनके भी दर्सन कर सकते हैं प्रमगरी परवत्पासी आपको गोरानात गुफा है गोरानात गुफा में लगा हुआ आपको निलामी देवी मंदिर है यहां भी जाये दर्सन करिए यह सभी अस्थानों के दर्सन करने के बाद अब चलते हैं और उजिद करेंगे नाशिक को वहाँ पर बहुत सारे मंदिर मिलेंगे उनके भी हम दर्सन करेंगे चले दोस्तों सबसे पहले अस्थान की बात करते हैं वो है आपका सीता गुफा शक्री रास्ता है गुपा में पहुँचकर माता के दर्सन करिए अगरे अस्थान की बात करूँ तो वो है आपका पंचवटी पंचवटी में दोस्तों लंबे लंबे पांच ब्रच हैं जुन प्रवत में माता अंजनी का मंदिर हुआ हन्मान जी का मंदिर भी बना हुआ है वहाँ भी जाईए और दर्संग करिए यह नासिक से 10 किलुमटर की दूरी पर है आगे बढ़ते हैं तो वह आपको पढ़ेगा शिद्धनात हन्मान जी का मंदिर हन्मान जी की एक बड़ी बहु कुछी दूरी पर बना हुआ है यहां भी दर्संग कीजिए इस तरह से नासिक को पूरी तरह से घूम सकते हैं चले दोस्तों अगरी बात करते हैं कि यह सारे अश्थान घूमने के लिए एक बित का कितना खर्चा आ जाएगा ब्रह्म गिरी के पास दर्सने श्थानों को अगली बात करते हैं कि हमको नाशिक घूमने के लिए कितने दुनों का प्लान बना चाहिए तो यह मान के चलिए कि दो दिन एक रास अफी सेंट है पहले आप तुमकेशर जोतिलिंग या ब्रह्म गरी परवत या असके आस पास के तशने श्था घूम सकते हैं दूशरे दि ट्रेस्ट का भोजन करते हैं और एक नाइट टू डे रुकते हैं तो यह मांग चलिए कि दो हजार रुपाय से धाये रुपाय एक बच का खर्चा आ जाएगा इसमें मैंने किसी तरह का ट्रेन का टिकेट या फ्रैट की टिकट को नहीं एड किया है इसमें किवल बस का टिक कोई प्रेश्ट उठता है तो मेरे इस्ट्री ग्राम जाकर आपने प्रेस्ट पूल सकते हैं इससे पहले किसी के अन्ड के वीडियो में आप हो जाए इससे पहले मेरे चनल को मस बलाकर को सब्सक्राइब कर लें इस वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई यात्रा के साथ तब तक के लिए सुक्रिया हर हर महाद्यू आपकी यात्रा मंगल मैं हो